शिवसेना पर किसका हक है, इसको लेकर Eknath Shinde बनाम Uddhav Thackeray की जंग जारी है। हालाँकि इससे पहले फरवरी में चुनाव आयोग ने बड़ा फैसला लेते हुए Eknath Shinde गुट के पक्ष में फैसला सुना दिया था, जिसके बाद उद्धव गुट ने supreme court का रुख किया। supreme court की तरफ से विधानसभा स्पीकर राहुल नार्वेकर को भी कड़ी फटकार लगाई गई थी। वहीं अब एक बार फिर शिवसेना पार्टी और सिंबल को लेकर बड़ी खबर सामने आई है।
पिछले साल जून में शिवसेना नेता Eknath Shinde ने महाविकास अघाड़ी सरकार में रहते हुए बगावत कर दी थी। शिंदे शिवसेना के 35 से ज्यादा विधायकों को लेकर एनडीए में चले गए और तब से ही शिवसेना दो धड़े में बट गई है। ये मामला केंद्रीय चुनाव आयोग से लेकर supreme court तक पहुँच चुका है। इसी बीच supreme court में शिवसेना पार्टी और सिंबल को लेकर सुनवाई एक बार फिर से टल गई है। चुनाव आयोग के फैसले के खिलाफ सुनवाई को फिर से टाल दिया गया। हालाँकि अब खबर है कि दिवाली के बाद सुनवाई होने की संभावना है। शिवसेना यूबीटी गुट का कहना है कि चुनाव आयोग का फैसला एकतरफा है और इसलिए supreme court को इस फैसले को पलट देना चाहिए। पार्टी और चुनाव चिन्ह याचिका पर अब दिवाली के बाद सुनवाई होने की संभावना है। आपको याद होगा कि केंद्रीय चुनाव आयोग ने शिंदे गुट को शिवसेना पार्टी का नाम और चुनाव चिन्ह इस्तेमाल करने का अधिकार दिया था। इसके बाद चुनाव आयोग के फैसले के खिलाफ ठाकरे समूह की तरफ से supreme court में याचिका दायर की गई थी और ये याचिका तब दायर की गई थी जब सत्ता संघर्ष याचिका पर सुनवाई चल रही थी, लेकिन इसकी सुनवाई नहीं हुई है। याचिका पर आज पहली बार सुनवाई होनी थी, लेकिन ये सुनवाई आगे के लिए टाल दी गई है और सुनवाई तीन हफ्ते बाद होगी। हालाँकि फैसला किसके पक्ष में आता है ये देखना दिलचस्प होगा। db live ki report.